Hi guys this is PRABHAT SOLUTION. जैसा कि आपको पता है कि आपको अपने जाति प्रमाण पत्र को, आय प्रमाण पत्र को और निवास प्रमाण पत्र को आपको अपडेट कराना है, ठीक है। मैंने आपके कल के डेट पे मैंने आपको एक वीडियो के थ्रू आपको अपडेट दे दिया था। आपका क्वेश्चन सबसे ज़्यादा यहाँ पे ये आया है, क्वेश्चन आपका ये है कि सर इसका ऑफिशियली ऑर्डर कहाँ से मिल पाएगा, कैसे हमको पता चलेगा कि ऑथेंटिक है या कहीं से फेक तो नहीं है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन आपका ये है कि सर इसका लास्ट डेट कब तक है, ठीक है, क्योंकि लास्ट डेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बाद अगर आप करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैं दोनों का आंसर आपको मैं देता हूँ, ठीक है। इससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, जैसा आपने डिमांड किया था कॉल करने के लिए, यहाँ पे फैसिलिटी अवेलेबल करा दी गया है। रोज़ आप हमें कॉल कर सकते हैं। रेट भी हमने जैसा आपने कहा था सेम वही आपका रखा गया है। दो तरीके से आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर आप यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं कि सर कॉल पे बात करना है। आप यहाँ पे दस रुपये पर कॉल का यहाँ पे आप पे करेंगे और आपको सामने से कॉल आएगा। पाँच से दस मिनट के बीच में आपका जो भी डाउट आता है, जो भी क्वेरीज आता है, आप यहाँ पे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। सामने से आपको कॉल आएगा। अगर आप इससे नहीं करना चाहते हैं तो आप कॉल मी फोर ऐप से भी आप हमें कॉल कर सकते हैं। आपको केवल सर्च करना पड़ेगा PRABHAT SOLUTION at the rate C M four करके, कि जो इनका ऑफिशियल साइट है वहाँ पे ये अपडेट नहीं किया गया है अभी तक, ठीक है। क्रॉस चेक करते करते तीन से चार दिन का वक्त लग गया कि किसी तरीके का भी आपको फेक न्यूज़ यहाँ पे न दिया जाए, ठीक है। तो मैं आपको मीडिया आर्टिकल के थ्रू मैं आपको समझा दे रहा हूँ। ये आपका सात अगस्त का दैनिक भास्कर का बिलासपुर पेज का आर्टिकल है। दैनिक भास्कर का बिलासपुर पेज सात अगस्त का, वहाँ पे आप इसको चेकआउट कर सकते हैं कि यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो यहाँ सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता जो मंत्रालय है नई दिल्ली की, वहाँ की नई गाइडलाइन का यहाँ पे पूरा पूरा दिया है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप दूसरे अखबार में आप देख सकते हैं सात अगस्त का नवभारत आर्टिकल में यहाँ पे आपका मेंशन किया है, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे आएंगे, थोड़ा और नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में कॉर्नर में, ये राइट कॉर्नर में आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो दोनों मीडिया आर्टिकल में जो मीडिया को भेजा गया था, ये मीडिया ग्रुप में यहाँ पे छापा गया है। मैंने दोनों आर्टिकल आपको दिखा दिया। या तो आप नेट में आकर के इसको चेक कर लेना, या फिर आप चाहें तो घर में अगर आपके अखबार आता है नवभारत या दैनिक भास्कर, दोनों काफ़ी प्रतिष्ठित पेपर है, ठीक है, तो आप इसमें जा कर के चेक कर लेना, ठीक है, आपको ये आर्टिकल मिल जाएगा। अब यहाँ पे जिन लोगों ने पूछा है कि सर इसका लास्ट डेट कब है, तो मैं आपको यहीं से इसका मैं अपडेट दे देता हूँ कि जो यहाँ पे ग्यारहवीं वाले हैं, बारहवीं वाले हैं, इनको जो स्कॉलरशिप मिलता है S T S C O B C का, ठीक है, उसके साथ साथ आपका कॉलेज का B A B com B S C हो गया, यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज है, नर्सिंग है, पॉलिटेक्निक है, आई टी आई है, फार्मेसी वाले हैं, जो भी आपका कोर्स है जो यहाँ पे नहीं लिखा है उन सभी को यहाँ पे क्या है, जब आपका पोस्ट मैट्रिक आपका छात्रवृत्ति आएगा उससे पहले ही आपको लोक सेवा केंद्र में आपको जा करके आपको इसको अपडेट करा लेना है। अगर आपका ऑनलाइन फॉर्मेट में अगर बना है तब तो आपको अपडेट कराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपका ऑफलाइन फॉर्मेट में बना है तब आपको अपडेट यहाँ पे कराना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे साफ-साफ बोला है कि अतः पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति पोर्टल प्रारंभ होने से पूर्व, प्रारंभ होने से पूर्व मतलब प्रारंभ होने से, स्टार्ट होने से पहले लोक सेवा केंद्र के माध्यम से आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन प्राप्त करना। साथ ही जिन विद्यार्थियों का पूर्व में ऑफलाइन उक्त प्रमाण पत्र तैयार है, वे ऑनलाइन Update करना सुनिश्चित कर दें, ठीक है। ये आपका देख सकते हैं, ये नोटिस आपका क्या है, कार्यालय आपका आयुक्त आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास रायपुर का यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और किसके आदेश पर यह है कि भारत सरकार की यहाँ पे ये जो मंत्रालय है, इनका जो नया गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये सब किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सारे अपडेट आपको बता दिए, यहाँ पे टाइमिंग भी मैं आपको बता दिया। भैया लोक सेवा केंद्र क्या होता है, तो इसी को पब्लिक चॉइस सेंटर भी कहते हैं, ठीक है। आपके घर के आसपास में जो भी आपका ग्राहक सेवा केंद्र होगा उसी को लोक सेवा केंद्र बोलते हैं, उसी को आपका पब्लिक चॉइस सेंटर भी बोलते हैं। तो जो भी आसपास में होगा, चाहे प्राइवेट है, चाहे गवर्नमेंट का कोई संस्थान है, चाहे जैसा भी है, आप एक बार पता कर लेना, यहाँ पे देख लें।